नमस्कार आप देख रहे हैं विरा 24 न्यूज मैं स्वाती महराश्ट के वर्धा से जबलपुरा कर एक ओटो चालक की साथ मिलकर दो लाख रुपय की चोरी करने वाली महिला को मंगलवार की रात ओमती थाना पुलिस ने महराश्ट से गिरफतार किया है महिला का नाम अमरिता पती हर्चल है जो की महराश्ट वर्धा असोक नगर की रहने वाली है पुलिस ने उस आटो चालक को भी गिरफतार किया है जिसने चोरी करने में महिला की मदद की थी ओमती पुलिस ने महिला और आटो चालक की द्वारा चुराए गए एक लाख पचास अजार रुपैज जब्त कर लिये हैं नेपियर टाउन निवासी स्याम लाल ने ओमती थाना पुलिस को बताया कि 20 नवंबर को उसकी नाती की साधी बिलासपूर में होना था इसने वह उननीस नवंबर को असोका होटल से साम साधे पांस बजे एक बैग में सोने चादी के जेवरात और दूसरे बैग में नगत दो लाख रुपै लेकर अपनी नातीन के साथ घर आने के लिए आटो क्रमांग केमपी बीस आर पैतिस अठारा में बैठ गया स्यामलाल और उनकी नातीन जिस आटो में बैठे उस आटो की पिछली सीट पर एक महिला पहड़े से बैठी हुई थी आटो चालक ने स्यामलाल और उनकी नातीन को महिला के साथ बैठा दिया महिला को पहड़े तीन पती चौक से उतरना था लेकिन महिला वहां नहीं उत्री चौथे पुल के पास पहुँचकर स्यामलाल ने आटो रुपाया और नातिन के साथ आटो से उतर कर किराये के साथ रुपए दे रहे थे तब ही आटो चालक महिला सहीद आटो लेकर वहां से भाग गया स्यामलाल नातिन के साथ घर पहुँचे यहाँ जब बैक को चेक किया तो उसमें नगद रखे 2 लाख रुपै गायब थे श्यामा प्रिसाद ने आटो में सफर के दौरान बैक से 2 लाख रुपै चोरी होने की सिकायत पुलिस थाना में दर्ज कराई स्यामलाल और उनकी नातिन ने पुलिस को बताया कि चोथा पुल तक आने के लिए जिस आटो में बैठे थे उसमें साथ में एक महिला ने भी सफर किया था इतना ही नहीं सफर के दौरान आटो में बैठी महिला से आटो ट्राइवर बार बार बात भी करना था स्यामलाल के इस बयान की जाच करने पुलिस ने घटना वाले दिन के CCTV कैमरे फूटेज चेक किये साथी स्यामा प्रशाद से सड़क पर दौर रहे उस आटो की पहचान कराई जिसमें वे चौथा पुल तक आने के लिए सवार हुए थे कैमरे फूटेज में दिख रहा है ओटो घमापूर काच मुहला निवासी रोहित साहू का निकला उससे पूशनाच करने पर महाराश्ट के वरधा गाउं में रहने वाली महिला का एड्रेस दिया जो स्यामा प्रशाद के आटो बुक करने से पहले ही उसमें सवार थी इस पर महिला चोर और चोरी में साधिस आटो चालक रोहित साहू को गिरफ्तार किया है दिख रोहित साहू ओम्ती पुलिस को पूश्ताच में बताया कि 19 नवंबर की साम को वर्धा असोक नगर निवासी अम्रित को आटो में उसने रानी ताल्व से बैठा कर तीन पत्ती ला रहा था असोका होटल के सामने से दो सवारी जिसमें एक लेडिज और एक जेंट्स आटो में बैठे थे जिन्हें चौथा पुल के पास उतारा था अम्रिता ने चोड़ी के 2 लाख रुपे में से रोहित साहो को 15 रुपे दिये और कहा कि 2-3 दिन आटो मत चलाना रोहित साहो के बताये गए महिला के हुलिये के आधार पर जबलपुर पुलिस अम्रिता की तलास करने में जुट गई है पुलिस की जाच में सामने आया कि अम्रिता महाराष्ट के वर्धा असोख नगर की रहने वाली है जिसके आधार पर उम्ती थाना पुलिस की एक टीम ने अम्रिता पती हरसल असोख नगर साई बाबा मंदिर के पास थाना वर्धा जा कर दबिश दी महिला को हिरासत में ने कर जब पुछताच किया तो महिला ने स्विकार किया कि उसने ही आटो से दो लाख रुपए चुराए थे उम्ती थाना पुलिस ने चोड़ी गए दो लाख रुपए में से एक नाख पचास अजार महिला से जब्त कर लिये है नमस्कार रिवा मैं हूँ भानुपंडिक और मैं हूँ अनीता भट और हमारे हैं आपकी शहर रिवा 11 दिसेंबर 2020 कृष्णा राजकपूर ओडियूटॉरियम में एक सुरो की महिल सजाने जिसका नाम है उड़ाण शाम इगजल एक शाम सूफी संगीत के नाम में अपने प सुकला जी का जिन्नों ने हमें घिवा शेहर आमन के खिया सूफी वाल दे